नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Krishi Aur Nakshatra में, जिसमें आज हम आपको बताएंगे कि 29 जनवरी से लेकर 4 फरवरी तक कैसा रहेगा आपका भाग्य सितारों के मुताबिक। सितारों के मुताबिक आपका राशिफल आपको बताने के लिए एक बार फिर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पंडित अमित पांडे जी, जो कि ज्योतिष के जानकार हैं। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका स्टूडियो में।
धन्यवाद आपका।
जी, तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और जानते हैं कैसा रहेगा आपका भविष्य 29 जनवरी से 4 फरवरी तक। और शुरुआत करते हैं पहली राशि मेष राशि से। जान लेते हैं मेष राशि का भाग्य। पंडित जी, मेष राशि के बारे में बताएं।
मेष राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि जब सप्ताह की शुरुआत होगी, अर्थात रविवार के दिन सूर्य और चंद्रमा की स्थिति एक भाव में है, अर्थात मकर राशि में, जो कि आपकी 10वीं राशि है। तो रविवार का दिन तो बहुत अच्छा रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है और काम में सफलता भी मिलेगी। आर्थिक मामलों में उनके दोस्त मित्र सहायता करेंगे। और जब सोमवार अर्थात अगले दिन चंद्रमा गोचर करके एकादश भाव अर्थात लाभ के भाव में चला जाएगा तो लाभ का प्रतिशत भी बढ़ जाएगा और आपका स्वास्थ्य इस सप्ताह रविवार से लेकर के शनिवार तक पूरी तरह ठीक रहेगा, कोई समस्या नहीं आने वाली है। हाँ, छात्रों के लिए थोड़ा सा ये कठिन समय है, आपको श्रम अधिक करने की आवश्यकता है। इस सप्ताह मेष राशि के दर्शकों का शुभ अंक 9 है और यदि कोई विशेष काम करना है जहां पे रंगों का प्रयोग करना हो तो लाल रंग का ही चयन करें, क्योंकि इस सप्ताह आपका शुभ रंग लाल है।
तो आपका शुभ अंक है 9 और शुभ रंग है लाल। ध्यान रखिएगा, जब भी आप बाहर जाएं तो लाल रंग का इस्तेमाल करेंगे, ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं अगली राशि वृषभ राशि की। जान लेते हैं वृषभ राशि के सितारे क्या कहते हैं। पंडित जी, वृषभ राशि के सितारे क्या कहते हैं 29 जनवरी से 4 फरवरी तक?
वृषभ राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि यह सप्ताह इनके लिए स्वास्थ्य व धन के मामलों में, आर्थिक मामलों में ठीक है, अर्थात इनमें वृद्धि होगी, स्वास्थ्य भी अच्छा होगा और आर्थिक कोष भी बढ़ेगा। हाँ, जो लोग बेरोजगार हैं वृषभ राशि के लोग, उन्हें थोड़ा श्रम अधिक करना चाहिए, भाग दौड़ अधिक करनी चाहिए, उसी के पश्चात ही सफलता मिलने के योग हैं, लेकिन योग थोड़े कम हैं, निराश न हो, आगे भविष्य आपका अच्छा जरूर होगा। हाँ, वृषभ राशि वालों को एक सावधानी रखनी है कि इस सप्ताह अपने परिवार के किसी भी सदस्य के किसी भी बुरी बात का भी जवाब ना दें, क्योंकि अपने पारिवारिक सदस्य से अनबन होने के संकेत बन रहे हैं। इस सप्ताह वृषभ राशि के लोगों का शुभ अंक 6 है और शुभ रंग है सफेद।
शुभ अंक है छह और शुभ रंग आपका है सफेद, लेकिन ध्यान रखना है कि अनबन से आपको बचना है, बहस किसी से नहीं करनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मिथुन राशि की। जान लेते हैं मिथुन राशि का हाल कैसा रहेगा उनतीस जनवरी से चार फरवरी तक। पंडित जी, मिथुन राशि के सितारे क्या कहते हैं ये भी बताएं।
मिथुन राशि के अपने दर्शकों से कहूं कि इस सप्ताह आपका सामाजिक दायरा बढ़ेगा, सोशल वर्क आप अधिक करेंगे और आपके अंदर जो एक अच्छी प्रवृत्ति है मिलजुल कर कार्य करने की, इस प्रवृत्ति के कारण आप जो भी काम इस सप्ताह करेंगे वो सारे काम आपके सफल होंगे। और चूंकि आप एक सकारात्मक सोच के व्यक्ति हैं, इसलिए आप किसी भी कार्य में हाथ डालेंगे वो सारे कार्य आपके सफल होंगे। इस सप्ताह आपका शुभ अंक है तीन और शुभ रंग है हरा।
आपका शुभ अंक तीन है मिथुन राशि के लिए और शुभ रंग आपका हरा है। आगे की राशि की बात करें उससे पहले आपको बता दें कि अगर आपका कोई सवाल है, आप पंडित जी से अपने किसी सवाल का जवाब चाहते हैं तो आप अपना date of birth, place of birth और टाइम ऑफ बर्थ लिखकर हमें व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली राशि कर्क राशि की। पंडित जी, कर्क राशि का हाल भी बताएं।
कर्क राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि इस सप्ताह आपके जो सहकर्मी हैं, साथ काम करने वाले लोग हैं, वो आपका बहुत अच्छे ढंग से सहयोग करेंगे, जिसके कारण आप सारा कार्य निर्धारित समय पे संपन्न कर लेंगे। और जब कार्य निर्धारित समय पे संपन्न होंगे तो आपकी आय भी बढ़ेगी, आमदनी में भी इस सप्ताह वृद्धि होगी। और अच्छी बात यह है कि सप्ताह आपका दाम्पत्य जीवन, मैरिड लाइफ बहुत अच्छा रहेगा, बहुत सहयोग करेगा आपका लाइफ पार्टनर आपको। इस सप्ताह आपका शुभ अंक है दो और शुभ रंग है क्रीम। दो चूंकि चंद्रमा का अंक होता है, इसलिए कोई भी कार्य करने से पहले दो का चयन यदि आप करते हैं अंकों के मामले में तो वो आपके लिए श्रेष्ठ सिद्ध होगा, लाभदायक सिद्ध होगा।
तो ये था पहली चार राशियों का हाल। फिलहाल यहाँ रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद बात करेंगे बाकी बची राशियों के बारे में, साथ ही लेंगे आपके कुछ सवाल भी। बने रहिए Greentv के साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका Krishi Aur Nakshatra में, जिसमें हम आपको बता रहे हैं उनतीस जनवरी से लेकर चार फरवरी तक कैसा रहेगा आपका भाग्य। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि की। पंडित जी, सिंह राशि का राशिफल बताएं।
सिंह राशि के अपने किसान भाइयों को बताऊं कि इस सप्ताह किसान भाई जो भी काम कर रहे हैं, अपने कार्य क्षेत्र में खेती कृषि से जुड़ी हुई जो भी काम करना चाह रहे हैं, उसमें बहुत हद तक वो सफल रहेंगे। उसमें लाभ की गुंजाइश बहुत तो नहीं है, लेकिन हाँ, लाभ के आसार अवसर जरूर दिखाई देंगे, जिसके कारण से आपका मन थोड़ा सा प्रसन्न होगा, थोड़ा सा खुशी की अनुभूति होगी। हाँ, आप एक चीज अवश्य ध्यान दें सिंह राशि के लोग कि किसी तरह की अनावश्यक बयानबाजी ना करें, शांत रहें, धैर्य रखें। आप कुछ भी ऐसा ना कहें कि जिसका भविष्य में दुष्परिणाम आपको झेलना पड़े। और सबसे अच्छी बात है कि आप चुप रहें, मौन रहें। हाँ, इस सप्ताह शुभ अंक आपका है एक और जो शुभ रंग है इस सप्ताह वो है लाल। लाल जो है भगवान श्री सूर्य नारायण का रंग है और सूर्य की अधीन आती है आपकी राशि सिंह, इसलिए लाल रंग का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा करें तो आप देखेंगे कि आपको सफलता का जो रेशियो है वो अधिक होगा, अर्थात आप अधिक कार्यों में कम समय में जल्दी सफल होंगे।
और चलिए आगे की राशियों की बात करें उससे पहले एक दर्शक का सवाल ले लेते हैं जिन्होंने हमें व्हाट्सएप के जरिए सवाल भेजा है। प्रेमलता जी हैं जो अपने बेटे के बारे में जानना चाहती हैं। ये अपने बेटे के बारे में जानना चाहती हैं। साहिल दुआ इनके बेटे का नाम है।
जी।
उनका डेट ऑफ बर्थ है 20 जून उन्नीस सौ बयासी और समय है छः बजकर चालीस मिनट शाम का और स्थान है दिल्ली।
जी।
फिलहाल इनके जो बेटे हैं वो स्पेन में रह रहे हैं, लेकिन उनको नौकरी कब तक मिलेगी और किस देश में मिलेगी ये जानना चाहती हैं प्रेमलता जी।
हाँ। जी स्मिता जी, साहिल दुआ जिनका जन्म 20 जून 1982 को 6:40 शाम को नई दिल्ली में हुआ है, उनको बताऊँ कि इस समय उनकी बृहस्पति की महादशा चल रही है। 2008 से ही बृहस्पति द्वादश भाव में गया हुआ है। ये विदेश यात्रा के संकेत देता है। निश्चित रूप से कहीं जन्म स्थान से दूर है, किसी विदेश स्थान में ये वर्तमान में निवास कर रहे हैं। लेकिन अभी गुरु में शुक्र का अंतर चल रहा है, जो एक तो दाम्पत्य को लेकर के खराब संकेत देता है, दूसरा व्यापार को लेकर के खराब संकेत दे रहा है। अर्थात जब तक ये शुक्र की दशा चलेगी इनके जीवन में संघर्ष की स्थिति बनी हुई है। लेकिन निश्चिंत रहें, संघर्ष का भी अंत होगा, सुख के दिन अवश्य आएंगे। शुक्र की दशा में भी अर्थ के लाभ होते हैं। किसी ऐसी कंपनी से जो विलासिता की वस्तुएं बनाता हो, जो कॉस्मेटिक के सामान बनाता हो, घर में साज सज्जा के सामान बनाता हो, फिल्म, मीडिया, ऐसे किसी कंपनी से जुड़ करके ये अच्छा लाभ कमा सकते हैं। ऐसी किसी कंपनी से जुड़ें तो इन्हें अच्छी नौकरी, अच्छा पद, अच्छा पैसा मिल सकता है। अब रही बात जो इन्होंने दूसरा प्रश्न किया है कि किस देश में नौकरी मिलेगी, तो शास्त्र में ऐसा कोई प्रमाण तो नहीं है कि फला देश में मिलेगी या फला में नहीं मिलेगी। सिर्फ इतना हमारा शास्त्र संकेत देता है कि जन्म स्थान में जीविका होगी या परदेश में जीविका होगी। तो लग्नेश सिंह का मंगल चूंकि द्विस्वभाव राशि में है, अर्थात इन्हें अपने देश में भी जीविका मिल सकती है और परदेश में भी जीविका मिल सकती है। और चूंकि मंगल शनि के साथ है इसलिए इनकी जीविका परदेश में ही होगी, अर्थात इंडिया में न होकर के इंडिया के बाहर के किसी पश्चिमी देश में ही इनको नौकरी मिलने के पूरे योग हैं। ये पश्चिमी देशों में अपने करियर को संवारें, अपने करियर का देखें तो निश्चित रूप से इन्हें नौकरी बहुत जल्द मिल जाएगी।
तो उम्मीद करते हैं प्रेमलता जी कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। दर्शकों, आपसे गुजारिश है कि जब आप अपना सवाल हम तक भेजते हैं, वो चाहे आप व्हाट्सएप के ज़रिए भेज रहे हैं या ईमेल के ज़रिए भेज रहे हैं या फेसबुक के ज़रिए भेज रहे हैं, आप उसमें अपना date of birth, place of birth, time of birth, तीनों चीज़ें लिखकर अगर आप भेजेंगे तो आपके सवाल का सटीक जवाब आप तक पहुंच पाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली राशि कन्या राशि की। जानते हैं क्या कहते हैं कन्या राशि के सितारे। पंडित जी, कन्या राशि का राशिफल भी बताएं।
कन्या राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि जो पिछले दिनों से सेहत संबंधी समस्या चली आ रही थी, अब उसका अंत हो जाएगा। अपने किसान भाइयों को बताऊं कि किसान भाई जो काफ़ी समय से आर्थिक नुकसान उठा रहे हैं, इनकी फसलों का उचित मूल्य नहीं बन रहा है, नहीं मिल रहा है, उसके नए रास्ते बनेंगे, कुछ न कुछ हल निकलेगा कि इनके फसलों का अच्छा मूल्य इस सप्ताह के पश्चात मिलना आरंभ हो जाएगा। इसमें किसान भाइयों को एक सलाह दूंगा कि बैंक से थोड़ा सा प्रयास करें तो इन्हें वित्तीय सहायता भी इस सप्ताह मिल सकती है। बैंक इनकी सहायता किसान भाइयों की अवश्य करेंगे। अब इस सप्ताह शुभ अंक के बारे में बता दूं। इस सप्ताह आपका शुभ अंक है पाँच और शुभ रंग है नारंगी। यदि आप किसी विशेष काम से कहीं यात्रा पर निकल रहे हैं तो एक नारंगी रंग का रुमाल अपने जेब में अवश्य रखें। हो सके तो नारंगी कलर का वस्त्र ही पहने, कोई शर्ट, कोई, कोई भी एक वस्त्र, नहीं तो एक रुमाल भी आप अपने पर्स में रखते हैं, अपनी जेब में रखते हैं तो आपके लिए ये शुभ रहेगा।
तो शुभ रंग और शुभ अंक राशि के अनुसार पंडित जी आपको बता रहे हैं, चाहें तो आप नोट करते जाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली राशि तुला राशि की। जानते हैं तुला राशि के सितारे क्या कहते हैं उनतीस जनवरी से चार फरवरी तक। पंडित जी, तुला राशि का राशिफल कैसा रहेगा इस सप्ताह?
तुला राशि शुक्र की राशि है और शुक्र चूंकि गुरु हैं, ज्ञान देने वाला ग्रह है, इसलिए तुला राशि के दर्शकों का इस सप्ताह अध्ययन और अध्यापन की शैली की काफ़ी प्रशंसा होगी। विद्यार्थी भी अच्छा करेंगे और तुला राशि के जो अध्यापक हैं उनकी भी प्रशंसा होगी, वो भी काफ़ी कुछ अच्छा करेंगे। तुला राशि के लोगों की भाई व माता पूर्ण सहयोग करेंगे, अर्थात भाई व माता से सुख की प्राप्ति होगी इस सप्ताह। हाँ, हमारे किसान भाइयों के लिए एक विशेष बात है, चाहे किसान भाई ग्रामीण में रहने वाले किसान भाई हों या फार्म हाउसों के जरिए किसान जो काम करते हैं शहरी क्षेत्र में, उनके लिए बताऊं कि सप्ताह बहुत अच्छा रहेगा। कुछ न कुछ वैज्ञानिक ढंग से खेती करने वाले किसान भाइयों के लिए ये सप्ताह लाभकारी होगा। इस सप्ताह आपका शुभ अंक है सात और शुभ रंग है गुलाबी। इन दोनों चीज़ों का प्रयोग करिए, आप देखेंगे कि आपका लाभ अवश्य बढ़ जाएगा।
तो तुला राशि के लिए शुभ अंक जो है वो सात है और शुभ रंग आपका गुलाबी है। इन्हीं का आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद होगा। चलिए बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि की। पंडित जी, वृश्चिक राशि का राशिफल कैसा रहेगा उनतीस जनवरी से चार फरवरी तक?
वृश्चिक राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि वृश्चिक राशि के ऐसे दर्शक जो कि कॉमर्स के विद्यार्थी हैं, उनके लिए यह समय बहुत अच्छा है, वो अवश्य सफल होंगे। हाँ, किसान भाइयों के लिए थोड़ा सा ये सप्ताह ठीक नहीं है, क्योंकि कृषि कार्य में कुछ न कुछ ऐसी अड़चने आएंगी, कुछ न कुछ ऐसा गतिरोध होगा, चाहे गतिरोध मौसम की वजह से हो, चाहे किसी भी प्रकार का हो, कुछ न कुछ अवरोध अवश्य उत्पन्न होगा। हाँ, जो लोग अभी बेरोजगार हैं, जिनकी नौकरी नहीं लगी है, ऐसे लोगों को बताऊं कि इस सप्ताह रोजगार के क्षेत्र में इच्छित सफलता मिलने के पूरे संकेत हैं। इस सप्ताह आपका शुभ अंक है नौ और शुभ रंग है मैरून। यदि आप कोई साक्षात्कार देने जा रहे हैं वृश्चिक राशि के लोग, तो आप मैरून रंग के वस्त्र का प्रयोग करें या एक मैरून रंग का छोटा सा ही सही कपड़े का टुकड़ा अपनी जेब या अपने पॉकेट में रखें, तो आपको सफलता अवश्य मिलेगी।
तो वृश्चिक राशि वालों के लिए शुभ अंक है नौ और शुभ रंग है आपका मैरून। फिलहाल कार्यक्रम में रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक से लौटेंगे तो बात करेंगे बाकी बची चार राशियों की, साथ ही लेंगे आपके सवाल भी। बने रहिए Greentv के साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका Krishi Aur Nakshatra में, जिसमें आज हम आपको बता रहे हैं उनतीस जनवरी से लेकर चार फरवरी तक क्या कहती है सितारों की चाल आपके भविष्यफल के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली राशि धनु राशि की। पंडित जी, धनु राशि का राशिफल बताएं।
धनु राशि के अपने दर्शकों को बताऊं, खास करके किसान भाई जो कि पक्षी पालन से अपनी जीविका चलाते हैं, रोजगार का साधन जिनका पक्षी पालन है, वो थोड़ा सा सावधानी रखें इस सप्ताह, कहीं ना कहीं पक्षियों से नुकसान उठाना पड़ सकता है। आय के साधनों से आपको उत्तम लाभ तो प्राप्त होने के योग बने हैं, लेकिन आप सावधानी अवश्य रखें। आपके स्वजनों के मध्य आपका मेल जोल मतलब प्यार बढ़ने वाला है इस सप्ताह। कुछ ऐसी घटनाएं घटेंगी जिससे आपसी प्रेम आपका बढ़ेगा। इस सप्ताह आपका शुभ अंक है तीन और शुभ रंग है धानी। इन अंकों और इन रंगों को जो मैं बता रहा हूँ राशि अनुसार आपके, इनका आप प्रयोग करें, आप देखेंगे इनके प्रयोग मात्र से आपका मन कितना प्रसन्न होता है, आपका मनोबल कितना अधिक बढ़ता है।
और चलिए अगली राशि की बात करें उससे पहले अपने एक दर्शक का सवाल ले लेते हैं। स्मिता मित्रा जी हैं जिन्होंने हमें सवाल भेजा है महाराष्ट्र से। इनका सवाल है कि इनकी शादी कब तक होगी, इनके पति कौन होंगे और टीवी इंडस्ट्री में इन्हें सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी। इनका डेट ऑफ बर्थ है एक आठ उन्नीस सौ पिचासी
हम्म।
प्लेस ऑफ बर्थ है इनका महाराष्ट्र मिराज और इनका टाइम है बारह पैंतालीस पी एम। और ये शादी करना चाहती हैं वरुण जी से, इन्होंने उनका भी भेजा है डिटेल्स। दो तीन उन्नीस सौ बयासी उनका डेट ऑफ बर्थ है, स्थान है कानपुर और टाइम है एक दस ए एम। ये जानना चाहती हैं कि क्या इनसे इनकी शादी हो पाएगी?
जी, पहले प्रश्न का इनके उत्तर मैं दे दूं कि इनकी जो टीवी में जाने की इच्छा है, अर्थात फिल्म जगत में या मीडिया में जो काम करने की इनकी इच्छा है, वो कहीं ना कहीं ठीक है। इन्हें फिल्म के क्षेत्र में, मीडिया के क्षेत्र में जहाँ पे परसोना आदमी का रहता है, अर्थात एक व्यक्तित्व का प्रदर्शन होता है, वहाँ पे इन्हें सफलता के पूरे योग हैं। लेकिन काम बड़े देर से मिलेगा, तत्काल इन्हें कोई सफलता के योग नहीं दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि दशा ऐसी है। बृहस्पति में शनि का अंतर है और परस्पर एक दूसरे से चतुर्दशम बैठे तो जरूर हैं बृहस्पति और शनि, लेकिन बृहस्पति नीच राशि में है, इसलिए बहुत कुछ देने का सामर्थ्य बृहस्पति में नहीं है। अब दूसरे सवाल का जवाब दूं आपके कि आपने जो एक कुंडली भेजी है वरुण जी की, उनके साथ आपके गुण मिलते हैं कि नहीं। तो देखिए, जो ज्योतिष शास्त्र है वो नक्षत्रों के आधार पे गुण मिलाने की व्यवस्था देता है। जैसा कि मैं जब आप दोनों की कुंडली का सम्यक अध्ययन करके और गुण मिलाता हूं तो आपका जो जन्म नक्षत्र है वो है श्रवण। श्रवण के जन्म नक्षत्र में चौथा चरण में आपका जन्म हुआ है और वरुण जी की कृतिका नक्षत्र के दूसरे चरण में जन्म हुआ है, और दोनों का जब गुणा गुण मिलाया जाता है तो सिर्फ दस गुण मिलता है, जो कि हमारा शास्त्र कहता है कि यदि अठारह गुण से कम मिले तो विवाह वर्ज है, विवाह मना हो जाता है। लेकिन चूंकि आप लोग अब वयस्क हैं, यह परिकल्पना उस समय दी गई थी जब बाल विवाह हुआ करते थे, अर्थात 16 वर्ष की आयु के पहले कन्या का कन्यादान कर दिया जाता था। आज के युग में यदि आपका भाग्य ठीक है, आपकी मनोदशा ठीक है, एक दूसरे को समझते हैं, जानते हैं, तो विवाह के लिए आगे जा सकते हैं, विवाह कर सकते हैं। लेकिन उसके पहले एक दूसरे को भली भांति समझ लें, जान लें, उसके बाद अपने विवेक से कोई निर्णय लें तो आपके लिए ठीक रहेगा।
तो उम्मीद करते हैं स्मिता जी कि आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली राशि मकर राशि की। पंडित जी, मकर राशि के सितारे क्या कहते हैं इस सप्ताह?
मकर राशि के अपने दर्शकों को बताऊं, खास करके किसान भाई जो कि ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं, एक वैज्ञानिक ढंग से खेती कर रहे हैं, उन्हें इस सप्ताह ऑर्गेनिक खेती से लाभ होने की पूरी उम्मीद है। आशा के अनुरूप धन का लाभ भी मिलेगा, अर्थात आपके फसलों की कीमत भी अच्छी मिलेगी। और आपके निजी संबंध जो थोड़े से कटुपूर्ण हो गए थे, कटुता बढ़ गई थी, उसमें भी मधुरता आएगी और आपके निजी संबंध बेहतर होंगे। इस सप्ताह आपका शुभ अंक है आठ और शुभ रंग है नीला। इन दोनों चीजों का प्रयोग करिए, फिर कमाल देखिए कि आपके जीवन में कैसे सब चीजें ठीक प्रकार से होने लगती हैं।
तो मकर राशि वालों के लिए शुभ अंक है आठ और शुभ रंग है आपका नीला। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली राशि कुंभ राशि की।
मैं कुंभ राशि के अपने दर्शकों को बताऊं, खास करके अपने किसान भाइयों को, ऐसे किसान भाई जो कि फलों की खेती कर रहे हैं, उन्हें थोड़े से कष्ट का समय है ये सप्ताह, फलों का नुकसान होगा। यूं कहें कि जो फलों की खेती करते हैं किसान भाई, उनके लिए कष्ट का समय है, नुकसान उठाना पड़ सकता है। हाँ, इसके बावजूद किसान भाइयों की कार्य क्षमता और हौसले में कमी नहीं आएगी, चाहे विपदा जितनी भी हो, ये जरूर अपने आप को संभाल के रखेंगे और आगे ले जाएंगे। हाँ, धन की कमी महसूस नहीं होगी, परिस्थिति चाहे जो हो इस सप्ताह। इस सप्ताह आपका शुभ अंक है चार और शुभ रंग है आसमानी। इन दोनों चीज़ों का प्रयोग करें, आपको अवश्य लाभ मिलेगा।
तो कुंभ राशि वालों के लिए शुभ अंक है चार और शुभ रंग है आसमानी। चलिए बात करते हैं अंतिम राशि मीन की, जान लेते हैं मीन राशि के सितारे कैसे रहेंगे उनतीस जनवरी से चार फरवरी तक। पंडित जी, मीन राशि का राशिफल भी बताएं।
मीन राशि के हमारे दर्शक इस सप्ताह व्यवसाय से अपने धन को वापस अर्जित करेंगे, अर्थात जो पूंजी उन्होंने निवेश कर रखी है उसका पूरा लाभ इस सप्ताह इन्हें मिलेगा। यात्रा करेंगे, वो भी लाभकारी सिद्ध होगी मीन राशि वालों के लिए इस सप्ताह। आपके जीवन साथी को लेकर के थोड़ा सा चिंता का सप्ताह है ये सप्ताह, और चिंता भी कैसी, स्वास्थ्य को लेकर के। इस सप्ताह आपका शुभ अंक है तीन और शुभ रंग है बादामी। बादामी रंग का आप वस्त्र यूज करें, बादामी रंग के कोई छोटा सा ही कपड़े का टुकड़ा अपनी जेब में रखें, आपको लाभ अवश्य मिलेगा।
तो मीन राशि वालों के लिए शुभ अंक है तीन और शुभ रंग है आपका बादामी। आपको पंडित जी ने पूरी बारह राशियों के शुभ अंक और शुभ रंग आपको बता दिए हैं। उम्मीद है आपने नोट किए होंगे और इस सप्ताह आप उनको इस्तेमाल जरूर करेंगे। पंडित जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि हमारे दर्शकों को आपने इतनी महत्वपूर्ण जानकारियां दी।
जी, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आज के कृषि नक्षत्र में इतना ही। अगले सप्ताह फिर मिलेंगे आपसे अगले सप्ताह के राशिफल के साथ। अगर आप हमारे इस कार्यक्रम में अपना कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो आप अपनी जन्म की तारीख, जन्म का समय और जन्म का स्थान सवाल के साथ लिखकर हमें भेज सकते हैं। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्ते।
नमस्कार।
हमारा व्हाट्सएप नंबर है नौ सात छः नौ पाँच सात सात शून्य चार नौ। हमारे फ़ोन नंबर्स हैं शून्य एक एक चार छः शून्य एक छः शून्य चार नौ और चार छः शून्य एक छः शून्य पाँच शून्य। हमारा ईमेल आईडी है info at green T V India dot com.